डियर फ्रेंड फ्रेंड कैसे आप सब? आशा करता हूँ अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। फ्रेंड्स, एक बहुत ही अच्छा वीडियो, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आया हूँ। कई लोगों की शंका होती है कि भाई जॉब कौन सी बेटर है, कौन सी बेस्ट है, ठीक है, हमें कौन सी जॉब करनी चाहिए। तो देखो, अपने सिचुएशन पे डिपेंड करती है कि अपन फिलहाल किस सिचुएशन में कहाँ पे खड़े हैं, ठीक है, अपने लिए कौन सी जॉब बेस्ट है, सेंटर की या स्टेट की जॉब। तो देखो, अपन वन बाई वन है ना, सैलरी के, promotion के, सभी के अनुसार देखेंगे दोनों जॉबों में कि क्या क्या डिफरेंस है, कौन सी जॉब बेटर है, कौन सी हमें करनी चाहिए और कौन सी हमारी सिचुएशन के अनुसार सही जॉब है। तो आइए फ्रेंड देखिए, सेंटर जॉब है, इसमें तो मैं ले लेता हूँ रेलवे एसएससी, क्योंकि यहाँ पर ही ज़्यादातर वैकेंसी निकलती है। इसके अलावा अदर जॉब भी आती हैं, जैसे कि दिल्ली पुलिस आ गई, ठीक है ना, या फिर बेल्ट की नौकरी जैसे आर्मी आ गई, C S F, B S F, I T B P, ये तो है ही, ठीक है। स्टेट जॉब की बात करते हैं, स्टेट में जो अपनी कॉमन जॉब है, जैसे कि पुलिस की जॉब हुई, स्टेट पुलिस, ठीक है, पटवारी की जॉब हुई, ये सिविल सर्विस है सारी, वीडियो हुआ, एलडीसी हुआ, टीचर हुआ, ठीक है। अदर में भी जैसे कि भाई किसी पर्यवेक्षक की आ गई है ना, जैसे एग्रीकल्चर में या फिर अदर जे एन ए एन इनकी भर्ती आई, वो तो अलग ही जॉब है, ठीक है। तो अपन देखते हैं सेंटर और स्टेट में कौन सी जॉब तो बेटर है अपने लिए। यदि दोनों जॉब मिल जाती तो अपन किस प्रकार से चूज करें, अपने को कौन सी जॉब करनी चाहिए, ठीक है। तो देखिए, कोई सी जॉब हो, सबसे पहले अपन कंपेयर करते हैं सैलरी के अनुसार कि इस जॉब में क्या सैलरी है और जो दूसरी जॉब है उसमें क्या सैलरी है। जैसे अपन किसी जॉब में पहले से लग रहे हैं तो भाई इसमें क्या सैलरी है, और अपन इसमें रिजाइन करके दूसरे में जाएंगे तो उसमें क्या सैलरी होने वाली है, ठीक है। तो एक तो अपन डिफरेंस सैलरी के अनुसार करेंगे। प्रोबेशन पीरियड, तो ये होता है स्थायी और अस्थायी, यानी कि फिक्स होता है सर्विस में कि आप इतने समय तक, जैसे एक साल दो साल तक आप अस्थायी रहेंगे, ठीक है, उसके बाद आप स्थायी रह जाएंगे। अब देखो कुछ स्टेट जैसे अपना राजस्थान है, राजस्थान में क्या है कि प्रोबेशन पीरियड में आधी सैलरी मिलती है, ठीक है, जब अस्थायी रहते हैं तब आधी सैलरी मिलती है, दो साल तक चलता है। लेकिन सेंटर की सर्विस में प्रोबेशन पीरियड तो उसमें भी चलता है, पर उसमें सैलरी पूरी मिलती है, उसमें भी तकरीबन दो साल का नहीं एक साल का चलता है सेंटर की सर्विस में। और ट्रेनिंग पीरियड सभी का अलग अलग रहता है सेंटर में, किसी में छः महीने रहता है तो किसी में एक साल रहता है। रेलवे के अंदर एक साल का रहता है अस्थायी समय। अब अपन बात करें जैसे सैलरी में ही अलाउंस, डीए है, डेयरिंग अलाउंस, महंगाई भत्ता, तो वो तो लगभग समान ही रहता है सेंटर और स्टेट जॉब में। जैसे ही सेंटर में महंगाई भत्ता बढ़ता है, उसके महीने या पंद्रह दिन बाद ही स्टेट में भी आदेश आ जाता है कि भाई इतना महंगाई भत्ता बढ़ाएगा। एच आर ए ये भी लगभग सेम रहता है, सेंटर में थोड़ा ज़्यादा रहता है हाउस रेंट अलाउंस, या फिर सेंटर में आपको क्वार्टर जल्दी मिल जाता है, एक फ़ायदा ये हो जाता है। स्टेट में आपको क्वार्टर मिल नहीं पाता, मिलता है तो बहुत ही लेट मिलता है, ठीक है, दो साल तीन साल बाद। ये देखिए hard duty allowance, hard duty allowance, ठीक है, ये हो गया ट्रैवलिंग अलाउंस टी ए, तो ये आपको स्टेट में नहीं मिलता, स्टेट की जॉब में बहुत ही कम मिलता है, सेंटर की जॉब में बहुत ज़्यादा मिलता है ट्रैवलिंग अलाउंस। जैसे अपना एग्जांपल ले ले रेलवे का, तो रेलवे में कई कई पोस्ट ऐसी है जहाँ पर आपको महीने के सात सात आठ आठ हज़ार दस दस हज़ार ट्रैवलिंग अलाउंस टी ए के मिल जाएंगे। नाइट ड्यूटी अलाउंस ये जॉब पे डिपेंड करता है कि आपकी जॉब कैसी, जैसे पुलिस की है, ठीक है, स्टेट में तो आपको एन डी ए मिलेगा, जहाँ पर भी आपकी नाइट ड्यूटी लगेगी वहीं पर ही। मैस अलाउंस तो देखो ये स्टेट की सर्विस में बेल्ट वाली सर्विस में मिलता है, जैसे राजस्थान पुलिस हुई है ना, यूपी पुलिस हुई, वहीं पे आपको मैस अलाउंस मिलेगा। तो सिविल सर्विस है जैसे कि पटवारी हो गया, वीडियो हो गया, टीचर, वहाँ पे आपको मैस अलाउंस यानी कि जो भोजन खाने का भत्ता होता है वो नहीं मिलता, ठीक है। दीपावली बोनस की बात करें तो ये देखो सेंटर में दीपावली बोनस ज़्यादा मिलता है, स्टेट में दीपावली बोनस कम मिलता है। और सेंटर में भी उन सर्विस में जहाँ पे प्रॉफिट ज़्यादा है, जैसे रेलवे हुआ, ठीक है, या फिर अपन बात करें जैसे मेट्रो हुआ, ठीक है, या फिर अपन बात करें जैसे माइंस हुआ, कोयले की खदानें है, वहाँ पे दीपावली का बोनस ये ज़्यादा मिलता है। रेलवे में तकरीबन उन्नीस हज़ार मिलता है, स्टेट की जॉब में छः से सात हज़ार के बीच में मिलता है, राजस्थान में छः हज़ार सात सौ रुपये मिलता है, ठीक है। अब बात करें ड्रेस अलाउंस की, तो ये भी देखो सेंटर में ही ज़्यादा मिलता है। मैं आपको कंपेयर करके बता रहा हूँ, ठीक है, मैं आपको ये नहीं कह रहा कि भाई आपके लिए सेंटर जॉब बेस्ट है या State govt job बेस्ट है, मैं आपको बता रहा हूँ डिफरेंस दोनों में। चूज़ आप करेंगे कि आप सेंटर जॉब करना चाहते हैं State govt job. मैं आपको पूरे इसमें जो भी अपने को दिक्कत आती है, है ना, जैसे अपन एक दो साल नौकरी करने के बाद सेंटर में बाद में क्या दिक्कत आती है, स्टेट में क्या दिक्कत आती है, सभी मैं आपको एक एक करके बताऊंगा। ड्रेस अलाउंस की बात हो ही गई कि भाई सेंटर में आपको ज़्यादा मिलेगा, रेलवे में पाँच हज़ार मिलता है, दस हज़ार मिलता है, ठीक है, स्टेट में थोड़ा सा कम मिल जाएगा, इसका आधा ही लगा लो, आधा ही मिलता है। एजुकेशन अलाउंस की बात करें तो ये आपको स्टेट में नहीं मिलता, ये मिलता है ओनली सेंटर में। सेंटर मिलता है आपको एक बच्चे पे सत्ताईस हज़ार रुपये मिलते हैं पढ़-, पढ़ाने के, बच्चे पे सत्ताईस हज़ार रुपये एजुकेशन के, साथ में कुछ ये ट्यूशन के भी अलग से मिलते हैं। मेडिकल सुविधा की बात करें तो देखो मेडिकल सुविधा आपको सेंटर की सर्विस करेंगे आप, सेंटर में तो आपको वहाँ पे सेंटर के हॉस्पिटल ही मिल जाएंगे जहाँ पे आपको फ्री सुविधा मिलेगी। स्टेट में ऐसा कुछ है नहीं, स्टेट में आपका मेडिकल कार्ड बनता है और जो चुनिंदा हॉस्पिटल होती हैं आप वहीं पे अपना मेडिकल कार्ड का लाभ ले सकते हैं। ये तो है मेडिकल का, ठीक है, सेंटर और स्टेट में। अब अपन बात करें power की। अब देखो यहाँ से आपके इम्पोर्टेंट जो पॉइंट है वो स्टार्ट होते हैं, जो आप बार बार मेरे को कमेंट करते हैं, ठीक है ना, आपके जो माइंड में संशय रहते हैं यहाँ से स्टार्ट होते हैं। एक तो हो गया देखो power, power तो power की बात मैं आपको बता देता हूँ कि सेंटर की जॉब में आपको ऐसी कोई power नहीं मिलेगी, ठीक है, क्योंकि सेंटर जॉब में ये होता है कि आप घर के पास तो बहुत ही कम चांस है कि आपकी ड्यूटी घर के पास आ जाए, ज़्यादातर घर से दूर ही रहती है। स्टेट में भी आएगी आपकी तब भी आपकी घर से दूर ही रहेगी, तकरीबन चार सौ पाँच सौ किलोमीटर, ठीक है, दो सौ तीन सौ किलोमीटर ऐसे तो रहेगी। जैसे रेलवे अपना तो ज़्यादातर क्या करते हैं कि रेलवे में भी बाहर से फॉर्म लगाते हैं, स्टार्ट में पता नहीं होता है, कोई राजस्थान का बंदा हुगली से लगाता है, कोई असम से लगाता है, ठीक है, एक दो साल नौकरी करते हैं, बाद में पता चलता है कि यार बहुत दूर अपन तो घर से। तो power की बात यहाँ आती है कि भाई अपन घर के पास रहेंगे तो अपन सरकारी नौकरी का कुछ power में यूज़ कर सकते हैं, पर घर से दूर रहने पर इतना ज़्यादा यूज नहीं होता उसका। chutti की बात करें तो chutti देखो आपको भर भर के chutti मिलेगी स्टेट जॉब में, बहुत chutti मिलेंगी। सेंटर जॉब में आपको पचास से साठ chutti मिलेंगी मैक्सिमम, ठीक है। हाँ, जो बेल्ट की नौकरी है वहाँ पे ज़्यादा chutti है, ये मत समझना कि बेल्ट नौकरी में कम है, वहाँ पे chutti नब्बे सौ chutti मिलेंगी आपको एक साल के अंदर, ठीक है। बाकी जो सेंटर की सर्विस है जैसे रेलवे हुआ, एसएससी हुआ, वहाँ पे पचास साठ chutti मिलती हैं। और यदि chutti में अपन स्टेट की बात करें ठीक है। स्टेट सर्विस की बात करें तो स्टेट सर्विस में आपको ईयरली वन ट्वेंटी इससे भी ज़्यादा छुट्टी मिल जाएंगी, ठीक है। लगभग सर्विस में स्टेट में शनिवार एतवार की छुट्टी तो रहती है, टीचर में शनिवार छुट्टी नहीं रहती, लेकिन अदर सर्विस है जैसे वीडीओ है, ठीक है ना, पटवारी है, एलडीसी है, जो ऑफिशियल है ऑफिस में शनिवार एतवार की छुट्टी रहती है, ठीक है। इसके अलावा आपको अदर छुट्टियाँ मिल जाती हैं, टीचर की बहुत सारी छुट्टी मिल जाती है, टीचरों की भी, ठीक है। अब एक देखो ये टॉपिक भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि भाई साइड बिजनेस अपन कहाँ कर सकते हैं। तो देखो सेंटर में रहकर अपन कोई ऐसा कोई साइड बिजनेस नहीं कर सकते, जॉब के साथ कोई सर्विस नहीं कर सकते। जैसे मान लो अपन रेलवे में है, ठीक है, और अपन घर से बाहर है तीन सौ चार सौ किलोमीटर, तो अपन कोई ऐसा काम नहीं कर सकते कि भैया अपन ने कोई दुकान खोल ली या फिर कोचिंग में पढ़ाने लग गए, ठीक है ना, क्योंकि कोचिंग में पढ़ाएंगे तो भी अपन वहाँ पे स्थायी नहीं है भाई, पता नहीं कब ट्रांसफ़र हो जाए, तीन साल चार साल पाँच साल बाद। स्टेट जॉब में क्या है कि अपनी थोड़ी जानकारी रहती है निजी आदमियों से, ठीक है, नज़दीक से, तो अपन कोई भी छोटा सा या बड़ा सा अपन काम खोल सकते हैं, ठीक है, पढ़ा सकते हैं या अदर जॉब भी कर सकते हैं साइड में, ठीक है, अपना जो फैमिली बिजनेस है उसको भी संभाल सकते हैं। अब देखिए बात करें स्टडी का टाइम, तो ये डिपेंड करता है आपकी जॉब प्रोफाइल पे। स्टेट में या सेंटर में, दोनों में आपको पढ़ने का समय लगभग मिल ही जाता है, ठीक है। स्टेट में तभी मिल जाएगा, सेंटर में तभी मिल जाएगा, लेकिन वो जॉब प्रोफाइल यदि फील्ड की जॉब है तो वहाँ पे आप पढ़ नहीं सकते, ठीक है। फील्ड में जैसे घूमते रहेंगे तो फिर पढ़ने का समय कहाँ मिलेगा। हाँ, सुबह और शाम आप शाम को आप टाइम निकाल के पढ़ सकते हैं। और यदि बात करें स्टेट जॉब की, तो स्टेट में क्या होता है, ज़्यादातर सिविल मतलब ऑफिस का ही वर्क होता है, ठीक है। तो वहाँ पे आप ऑफिस में अपना काम कंप्लीट करके फिर समय निकाल के दो से तीन घंटे चार घंटे निकाल के आप आराम से तैयारी कर सकते हैं सिविल की, सिविल सर्विस की। ये हो गया स्टडी पढ़ने का जो आपका टाइम है वो। फैमिली की बात करें तो भाई स्टेट जॉब में तो आप नज़दीक रहते ही हैं, ठीक है, फैमिली साथ भी रख सकते हैं, बाकी आप घर के पास ही आपकी ड्यूटी आ जाती है डेढ़ दो साल बाद, घर के पास चालीस पचास किलोमीटर साठ किलोमीटर के एवरेज में। बाकी सेंटर में ऐसा है कि भाई आप फैमिली को साथ भी ले जा सकते हैं, बेल्ट नौकरी में ऐसा संभव नहीं हो पाता, बाकी रखते तो वो भी है, ठीक है। सेंटर सर्विस में जैसे आपको क्वार्टर मिल जाता है, वहाँ पे आप अपनी फैमिली को रख सकते हैं। अब देखिए यदि डिस्टेंस की बात करें तो सेंटर में काफ़ी सर्विस है जहाँ पे आपकी ड्यूटी लगभग घर के पास ही आ जाती है, जैसे राजस्थान में है, ठीक है ना, आप अलवर से हैं और रेलवे में आपका जोन जयपुर आ जाए, ठीक है, तो अलवर जयपुर में ज़्यादा अंतर नहीं है। इसी प्रकार स्टेट में तो आप घर के पास ही रहेंगे। वर्क की बात करें तो फील्ड और ऑफिस वर्क। अब देखिए जब भी आप किसी सर्विस को चूज करें तो आप ये ज़रूर देखना कि भाई आपको डे वर्क करना है ओनली या फिर डे नाइट दोनों आप कर सकते हैं, ठीक है। जैसे आपकी दो दो सर्विस लग जाती हैं तो आप एक सर्विस रिजाइन देके दूसरी में जाते हैं, तो आप ये ज़रूर देखना कि भाई आप किस सिचुएशन में अच्छी तरह से कार्य कर सकते हैं। promotion की बात करें तो ये आपको सेंटर में promotion ज़्यादा मिलेंगे, स्टेट में तीन से चार promotion ही हो पाते हैं आपके, ठीक है। सेंटर की बात करें तो वहाँ सेंटर में आपके पाँच से छः promotion आसानी से मिल जाते हैं तीस साल की सर्विस में। इंक्रीमेंट की बात की जाए तो देखो इंक्रीमेंट बेसिक पे ये दोनों जगह समान ही है।
तीन परसेंट का इंक्रीमेंट मिलता है सेंटर हो चाहे स्टेट की सर्विस हो। महंगाई भत्ते पे इंक्रीमेंट, वो मैंने आपको बताया कि भाई महंगाई भत्ते पे इंक्रीमेंट कैसे क्या लगता है, तो वो पहले लगेगा सेंटर में, कोई भी रूल अप्लाई होगा पहले सेंटर पे होता है, फिर बाद में स्टेट वाले उसका फॉलो करते हैं, ठीक है। स्टेट वाले उसके अनुसार ही बढ़ा सकते हैं या कम भी बढ़ा सकते हैं। जो डी ए है फिलहाल इकतीस परसेंट चल रहा है सेंटर में और राजस्थान में भी इकतीस परसेंट चल रहा है। डियर फ्रेंड्स, एक जानकारी मैं आपको और बता देता हूँ, बहुत ही अच्छी जानकारी है, काफ़ी लोगों को पता नहीं होता, ठीक है। जॉब जब लगते हैं एक दो महीने करते हैं उसके बाद पता चलती है क्या वो है, वो वो है एन पी एस, आपका जो पेंशन स्कीम है, न्यू पेंशन स्कीम, उसमें सेंटर में और स्टेट में दोनों का अलग अलग रूल है, ये बता देता हूँ। सेंटर में क्या है, सेंटर में ऐसा है कि भाई दस परसेंट तो आपकी सैलरी यानी जो आपकी बेसिक पे है प्लस डी ए, दस परसेंट पैसा तो आपके वहाँ से कटेगा, चौदह परसेंट गवर्नमेंट अपनी तरफ से मिलाती है, यानी कि आपके एन पी एस खाते में चौबीस परसेंट पैसा हर महीने सेव होगा। ये है रूल सेंटर का। स्टेट का इससे थोड़ा अलग है। स्टेट में क्या है, स्टेट में ये है कि भाई दस परसेंट पैसा तो आपकी जो सैलरी है बेसिक पे और डीए है उससे कटेगा मंथली, और दस परसेंट ही पैसा गवर्नमेंट अपनी तरफ से मिलाएगी। यानी कि स्टेट में वो चाहे राजस्थान हो, चाहे यूपी हो, चाहे बिहार हो, लगभग सभी की नहीं करा, लगभग स्टेट में ऐसा ही है। स्टेट में जो एनपीएस कटता है वो बीस परसेंट आपके एनपीएस खाते में हर महीने सेव होता रहता है। यह है रूल एनपीएस का। अब देखिए डियर, इसे साफ साफ स्पष्ट हो रहा है कि भाई सीधी सी बात है, सेंटर जॉब में सैलरी आपको ज़्यादा मिलेगी यदि समान ग्रेड पे है स्टेट और सेंटर दोनों की, है ना। समान ग्रेड पे, पे सेंटर की जॉब है उसमें सैलरी ज़्यादा होगी और स्टेट की जॉब में सैलरी कम होगी। दोनों की सैलरी में तकरीबन आपको सात से आठ हज़ार रुपये का अंतर मंथली मिलेगा, ठीक है। बाकी अदर्स जो आपको सुविधाएं मिलती हैं, जैसे भाई दीपावली का बोनस हो गया, है ना, एजुकेशन फीस हो गई, ड्रेस अलाउंस हो गया, ये तो आपको अलग से सेंटर में मिलेगा ही, स्टेट में ये नहीं मिलता, ठीक है। एक तो ये अंतर हो गया। दूसरी जैसे क्वार्टर सुविधा होगी, ये सेंटर में ही मिलेगी आपको, स्टेट में कोई मतलब नाक के बराबर चांस है कि आपकी सुविधा मिल जाए, ठीक। ये तो हो गया सेंटर का। दूसरा स्टेट का फ़ायदा है कि भाई आपको अगर यदि घर के पास जॉब करनी है, घर के नज़दीक रह के जॉब करनी है, तो आप स्टेट की जॉब करिए फिर, ठीक है। आपको कोई साइड बिजनेस करना है तो आप स्टेट की जॉब करिए, फैमिली बिजनेस करना है तो आप घर वालों का उसमें हाथ भी बटा सकते हैं। ये स्टेट जॉब का फ़ायदा है, ठीक है। यदि फिर भी आपको इसके अलावा कोई और जानकारी चाहिए तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना, हम आपकी पूरी पूरी हेल्प करेंगे। देखिए डियर, ये जानकारी वैसे तो सभी को पता होती है कि भाई सेंटर जॉब कैसी है और स्टेट जॉब कैसी है। फिर भी जैसे अलग अलग दो सर्विस लग जाती हैं किसी की, सेंटर की स्टेट की, तो उनके मन में बहुत बड़ा संशय रहता है कि यार सेंटर की करें या फिर स्टेट की करें। तो इसलिए मैंने बेसिक वीडियो बनाई, बिल्कुल बेसिक वीडियो है। आप इस वीडियो को देख के डिसाइड कर सकते हैं कि भाई कौन सी जॉब आपके लिए ज़्यादा बेस्ट है, ठीक है, सेंटर की की जाए या फिर स्टेट की की जाए। यदि फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करना। Thank you friend.